Hello all, welcome to my channel PARA Info World. आज हम लोग डिस्कस करेंगे Appointments June 2020 में जो भी नियुक्तियां हुई है, Appointments हुई है, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट नियुक्तियां, उसको हम डिस्कस करेंगे। और ये अपॉइंटमेंट जो है नेशनल और इंटरनेशनल दोनों हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। इम्पोर्टेंट मतलब उसको बोल सकते हैं अभी वर्तमान में कौन क्या है, जो जो भी जून के है, लेकिन जून के जो भी इम्पोर्टेंट नियुक्तियां उसको डिस्कस करेंगे। तो पहला देखते हैं, who has been appointed as MD of India Infrastructure Finance Company Limited IIFCL। Bharat Infrastructure Finance Company Limited के एमडी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो पी आर जयशंकर को नियुक्त किया गया है। बी करेक्ट आंसर है। और तीन साल के कार्यकाल के लिए नियुक्त किया गया है उनको। पीएम नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता वाली समिति द्वारा ये नियुक्ति हुई है। और आईआईएफसीएल का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो न्यू दिल्ली में है। ठीक है, नेक्स्ट है, who has become chairman and MD of Power Finance Corporation. Power Finance Corporation के अध्यक्ष और एमडी कौन बने हैं? तो उनका नाम है Ravinder Singh Dhillon. D correct answer है। तो इसके पहले अध्यक्ष, प्रीवियस चेयरमैन और एमडी कौन है? तो राजीव शर्मा। और इससे पहले आर एस ढिल्लन जो पीएफसी के ही पीएफसी ही निदेशक के रूप में थे, परियोजना डायरेक्टर प्रोजेक्ट्स थे पीएफसी में ही। और पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन का मुख्यालय कहाँ है? तो नई दिल्ली में है। ठीक है, who has been appointed as new board chairman of Twitter. Twitter के नए बोर्ड अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो उनका नाम है पैट्रिक पिचेट। एक करेक्ट आंसर है। तो पिछले बोर्ड के अध्यक्ष कौन थे? तो ओमिद कोर्डस्टैनी थे। ट्विटर के सीईओ कौन है? तो जैक डोसी। और मुख्यालय कहाँ है? तो सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में। ठीक है, who has become president of Confederation of Indian Industry. भारतीय उद्योग परिसंघ सीआईआई के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो उनका नाम है Uday Kotak. B correct answer है। उदय कोटक कौन है? तो कोटक महिंद्रा बैंक के एमडी और सीईओ है। वह किर्लो विक्रम किर्लोस्कर की जगह लेंगे, मतलब उन इनके पहले कौन थे? विक्रम किर्लोस्कर थे। संजीव बजाज को भारतीय उद्योग परिसंघ सीआईआई के उपाध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। और भारतीय उद्योग परिसंघ का महा मुख्यालय कहाँ है? तो नई दिल्ली में है। Who has been appointed as जज of Jammu and Kashmir High Court. Jammu और कश्मीर उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो उनको नाम है Javed Iqbal Wani. C correct answer है। ठीक है, माननीय राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद द्वारा नियुक्त की गई है इनकी जज of Jammu and Kashmir high court. उन्होंने जम्मू और कश्मीर उच्च न्यायालय के अतिरिक्त महाधिवक्ता के रूप में भी कार्य किया है। अभी जम्मू और कश्मीर की बात आई तो जम्मू और कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है जम्मू के? तो गिरीश चंद्र मुर्मू है। Who has been appointed as chairman of economic think tank National Institute of Public Finance and Policy? आर्थिक think tank National Institute of Public Finance and Policy के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो उनका नाम है उर्जित पटेल। ये करेक्ट आंसर है, आप उर्जित पटेल को जानते ही रहेंगे। तो चार साल के कार्यकाल के लिए ये उनकी नियुक्ति की गई। उन्होंने विजय केलकर की जगह ली। उर्जित पटेल कौन है? तो फॉर्मर रिजर्व बैंक गवर्नर है, ठीक है। Who is appointed as the director of National Science Foundation by US Senate? America के अमेरिका सीनेट द्वारा राष्ट्रीय विज्ञान फाउंडेशन के निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो उनका नाम है Sethuraman Panchanathan. B correct answer है। सेतुरामन पंचनाथन कौन है? तो भारतीय अमेरिकी वैज्ञानिक है, इंडियन अमेरिकन साइंटिस्ट, और एनएसएफ अमेरिका विज्ञान और इंजीनियरिंग के गैर चिकित्सा क्षेत्रों में मौलिक अनुसंधान का समर्थन करने वाला अमेरिकी विज्ञान निकी निकाय, विज्ञान निधि निकाय है। मतलब क्या है एनएसएफ क्या है? National Science Foundation American science funding body है जो कि फंडामेंटल रिसर्च के लिए सपोर्ट करती है in non medical fields of science and engineering. और डॉक्टर सेतुरामन क्या है? तो currently leads the knowledge enterprise development जो कि एरिजोना स्टेट यूनिवर्सिटी में है। एरिजोना स्टेट यूनिवर्सिटी में ज्ञान उद्यम विकास का नेतृत्व करते हैं। Who has been appointed as India's next ambassador to Finland? Finland में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो उनका नाम है रवीश कुमार। ये करेक्ट आंसर है। रवीश कुमार विदेश मंत्रालय के पूर्व प्रवक्ता, जो कि मतलब क्या former spokesperson of external affairs ministry, और उन्नीस सौ पचानवे, nineteen ninety nineteen ninety five batch के Indian forest foreign service officer हैं। फिनलैंड की बात आई तो राजधानी है हेलसिंकी, प्रधानमंत्री है सना मारिन और मुद्रा है euro. <coughs> Sorry. Imtia Imtiazur Rahman has become chief executive officer of which company? Imtiazur Rahman किस कंपनी के मुख्य कार्यकारी अधिकारी बन गए हैं? तो यूटीआई एसेट मैनेजमेंट कंपनी है, सी करेक्ट आंसर है। उसके ये सीईओ बने हैं इम्तियाजुर रहमान।
तो रहमान को दो साल पहले कार्यवाहक सीईओ मतलब एक्टिंग सीईओ के रूप में अपॉइंट किया था। उनके पहले सीईओ कौन है? तो लियो पुरी है। उन्होंने 1998 में यूटीआई ग्रुप ज्वाइन किया ये रहमान ने, और 2003 से एएमसी के साथ है। ठीक है। Who has been selected as chairman of Indian Financial Technology and Allied Services? भारतीय वैदिक वित्तीय प्रौद्योगिकी और संबंध सेवाओं के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो उनका नाम है T Ravishankar, D correct answer है। और डॉक्टर एन राजेंद्रन को मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में चुना गया है। सीईओ बन गए डॉक्टर एन चंद्र रा, एन राजेंद्रन। और जो Indian Financial Technology and Allied Services है, भारतीय रिजर्व बैंक की सब्सिडरी है, होलली ओन्ड सब्सिडरी, मतलब पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी है, जिसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। Who is elected as new prime minister of Ireland? Ireland के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? तो उनका नाम है Michael Martin, B correct answer है। तो आयरलैंड की बात आई तो आयरलैंड की राजधानी है डबलिन और आयरलैंड की मुद्रा है यूरो। तो आयरलैंड की अभी जो प्रधानमंत्री है, उन अभी जो चुने गए उनके पहले लियो वराडकर थे, तो लियो वराडकर एक्चुअली इंडियन ओरिजिन है। तो आज के इस वीडियो के लिए इतना ही। ये अपॉइंटमेंट जो भी इम्पोर्टेंट अपॉइंटमेंट हुई जून में वो हमने यहाँ पे डिस्कस की। तो प्लीज़ लाइक कीजिए, आपको ये हेल्प करेगा ही तो मैं उम्मीद करता हूँ। और तो आप प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और आपको अगर ऐसे ही वीडियो, ऐसी ही इन्फॉर्मेशन चाहिए तो हमारे चैनल के साथ बने रहिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस किया तो आपको नए नए ऐसी इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। So thank you very much.